नमस्कार, Manju Canteen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे Donge mein chawal। तो Donge mein chawal कैसे बनाते हैं वो देखेंगे। तो इसको बनाना बहुत ही आसान है। इसके लिए दो कप मैंने चावल लिया है। इस चावल को धो लेंगे। डोंगे में पानी लेंगे। पानी जैसे हमारा दो कप चावल है तो ठीक उसके डबल से थोड़ा ज़्यादा सवा चार कप के करीब पानी ले लेंगे। दो कप चावल का चार कप और फिर थोड़ा एक्स्ट्रा ले लेंगे, जो कि जब पानी गर्म होता है तो थोड़ा भाप बनकर निकल जाता है, इसलिए हम थोड़ा एक्स्ट्रा पानी ले लेंगे। अब इस पानी को उबलने के लिए रख देंगे। तो ढक्कन लगाकर इसको हम उबलने देंगे। चावल को हमने धो लिया है। अब जब पानी उबल जाएगा तो चावल को डोंगे में डाल देंगे और इसको हाफ ढकेंगे और इसे बनने देंगे। इसे हम तेज फ्लेम पर भी बना सकते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है पानी उबलते उबलते ऊपर आ जाता है और फिर गिरने लगता है, इसलिए फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे। लेकिन अगर आपको जल्दी है तो आप तेज फ्लेम पर बना सकते हैं, लेकिन आपको इसका ध्यान रखना होगा। जब ये ऊपर आएगा तो थोड़ा कलछी से चला देंगे, जिससे कि ये फिर से नीचे चला जाएगा। तो फ्लेम को आप अगर आप इसको चढ़ाकर छोड़ना चाहते हैं तो इसे स्लो फ्लेम पर ही रखें और इसे आधा ढक कर पकने दें। जब ये थोड़ा पकने जैसा हो जाएगा तब इस पानी को भी ये चावल एब्जॉर्ब कर लेगा। इसका अमाउंट बढ़कर डबल हो जाएगा करीब करीब। तो ये जब पानी इसका खत्म हो जाएगा, चावल बड़े बड़े दाने हो जाएंगे, पकने जैसे हो जाएंगे और यह इसके पेंदी में बिल्कुल भी पानी नहीं रहेगा या बहुत ही थोड़ा पानी रहेगा। तब हम इस चूल्हे को बंद कर देंगे और ढककर छोड़ देंगे। हम देखेंगे कि थोड़े ही देर में इसके पानी को पूरा चावल एब्जॉर्ब कर लेगा और अच्छा खिला खिला चावल हमारा बनकर रेडी हो जाएगा। ये बहुत ही अच्छा चावल पककर रेडी हो जाएगा। लेकिन अगर आपके rice में थोड़ा पानी एक्स्ट्रा है तो आप इसको निकाल भी सकते हैं, लेकिन ये तरीका से आपको पानी निकालने का जरूरत नहीं होगा और बहुत ही खिले खिले अच्छे चावल बनेंगे। तो एक बार इसको भी बनाइए। जब कभी कुकर जूठा करने का मन नहीं होता है या बिना कुकर के हमें चावल बनाना होता है तो हम इस तरह से बना सकते हैं। तो इसको बनाइए, खाइए। Thanks.